Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे proof by method of contradiction, means method of contradiction का यूज़ करके कैसे हम प्रूफ करते हैं। और ये जो मेथड है काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बहुत जगह यूज होता है। जैसे कि आपके इस चैप्टर में नंबर सिस्टम में क्लास नाइन्थ में हम जब रूट टू को इरेशनल प्रूफ करते हैं तो वहाँ पर यूज करते हैं। मीन्स जब भी क्वेश्चन पूछेगा कि prove that root two is an irrational number, तो वहाँ पर आपको यूज करना पड़ेगा यही मेथड। तो पहले ये समझ लेते हैं कि ये मेथड होता क्या है। तो इस मेथड के अलग-अलग नाम हैं, कुछ मैं नाम आपको बता देता हूँ। पहला नाम इसको दिया जाता है इनडायरेक्ट मेथड, मतलब ये डायरेक्ट मेथड नहीं है, ये इनडायरेक्ट मेथड है प्रूव करने का, इनडायरेक्ट मेथड ऑफ प्रूफ। और जो दूसरा इसका नाम दिया जाता है वो ये है proof by, proof by assuming the opposite, by assuming the opposite. Okay, तो इसके अलग-अलग नाम है। खैर, तो हम पहले ये समझते हैं कि ये जो मेथड ऑफ कंट्राडिक्शन है इसका मेन प्रिंसिपल क्या है, मतलब किस प्रिंसिपल पर ये बेस्ड है, मतलब क्या हम सोच करके हम प्रूव करना स्टार्ट करते हैं। तो इसका प्रिंसिपल ये है, based on a simple principle and that is this one. मतलब क्या लिखा है यहां पर, after assuming something to be true if we come to a wrong result then the assumption is wrong. मतलब यदि हम पहले एज्यूम कर लें, मतलब after assuming something to be true, माने कुछ हम मान लें कि वो ट्रू है, समथिंग इज ट्रू, ऐसा हम पहले मान लें, और ये मानने के बाद if we come to a wrong result, और वो मानने के बाद हमें कुछ ऐसा रिजल्ट मिल जाता है जो एब्सर्ड है, जो रॉन्ग है, then the assumption is wrong. तो हम ये मान लेते हैं, तो हम यहाँ पर निष्कर्ष पहुँचते हैं कि जो हमने माना था शुरू में वह गलत है। ठीक है, मतलब कुछ पहले मानो आप और मानने के बाद कुछ रिजल्ट ऐसा आ जाए जो कि रॉन्ग है, तो हम कहेंगे कि जो मैंने माना था पहले पहले वो गलत माना था मैंने, तभी तो रिजल्ट गलत आया। तो इसी प्रिंसिपल पर ये बेस्ट है मेथड। तो इस मेथड को समझने के लिए कैसे अप्लाई करते हैं, कैसे प्रूव करते हैं, पहले हम एक लेते हैं एग्जाम्पल और एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। ओके, तो let us take an example. Prove that there is no largest number. तो हमें प्रूव करना है कि कोई भी लार्जेस्ट नंबर नहीं होती। चलिए प्रूव करते हैं।
तो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले क्या करना होता है कि यहाँ पर मेथड ऐसे काम करता है कि जो भी प्रूव करने के लिए बोला रहेगा उसका अपोजिट हम एज्यूम कर लेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ पर इसका एक नाम ये भी है कि proof, proof by assuming the opposite, means जो भी प्रूव करना रहेगा उसके अपोजिट को एज्यूम कर लेंगे, मान लेंगे, मतलब कि उसके अपोजिट को मान लेंगे कि ट्रू है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया हुआ है कि prove that there is no largest number, तो यहाँ पे पहले हम यहाँ मान लेंगे कि let, let there exist, there exist और लार्जेस्ट नंबर, लार्जेस्ट नंबर। तो हम पहले क्या करेंगे, पहले यहाँ पे मान लेंगे कि, अ, लेट there exist और लार्जेस्ट नंबर। हमने क्या किया यहाँ पर एज्यूम कर लिया पहले। तो पहले पहले आपको ये एज्यूम करना ही है और ये भी मान लेना है कि लेट, let it be, हमने यहाँ पे मान लिया कि लेट it B L, हमने मान लिया कि एल एक ऐसा नंबर है जो कि लार्जेस्ट है। तो यदि एल लार्जेस्ट है तो हमें यहाँ से क्या रिजल्ट मिला, देखिए एल यदि लार्जेस्ट है तो हम ये भी कह सकते हैं ना, consider L plus one, if we consider, if we consider L plus one, तो what is L plus one? क्या एल प्लस वन एल से छोटा है? मतलब कि यहाँ पर जो हमने माना है कि लेट it B L, तो इसका मतलब कि एल से बड़ा कोई नंबर नहीं होना चाहिए ना, क्योंकि लार्जेस्ट नंबर माना हमने, तो एल से कोई बड़ा नंबर नहीं होना चाहिए। लेकिन हम जानते हैं कि L plus one is greater than L, है कि नहीं? हम ये जानते हैं कि एल प्लस वन क्या है, एल से ग्रेटर होगा क्योंकि उसमें एक ज़्यादा हो गया। इसका मतलब जो हमने शुरू में माना था वो रॉन्ग है, है कि नहीं? इसी बात को लिखना होता है यहाँ पर कि this contradicts the fact that, this contradicts, contradicts का मतलब क्या होता है कि यह गलत बताता है, यह डिनाई करता है कि यह सत्य है। This contradicts the, contradicts the, sorry, contradicts, contra, contradicts, sorry यहाँ spelling, this contradicts, contradicts the fact that, fact that L is the largest number। मतलब कि हमने यहाँ पर गलत प्रूव कर दिया, मतलब कि यहाँ पर हमें जो रिजल्ट मिला है कि एल प्लस वन भी तो एक नंबर है जो कि एल से ग्रेटर होगा, तो इसलिए क्या होगा, लार्जेस्ट नंबर एग्जिस्ट नहीं कर पाएगी। तो हमने जो माना था शुरू में वो गलत है, इसका मतलब तो जो गर-, शुरू में जो माना था वो गलत है। देयरफॉर देयर इज नो, तो हम लिख सकते हैं कि therefore, therefore there is no largest number, There is no largest number. तो आप यहाँ समझ रहे हैं कैसे काम किया गया यहाँ पर, मतलब कैसे प्रूव किया गया। पहले पहले हमने मान लिया इसका अपोजिट, कि अपोजिट मान लीजिए ट्रू है। हमने मान लिया था पहले कि there exist a largest number, फिर हमने देखा कि एल प्लस वन भी तो एक नंबर है जो कि उस लार्जेस्ट नंबर जो हमने माना था उससे भी बड़ा नंबर मिल गया। इसका मतलब कि हमने जो शुरू में माना था वो गलत है, लार्जेस्ट नंबर होती ही नहीं है, therefore there is no largest number. ठीक है, ये एक एग्जाम्पल है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं और उससे भी और बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। तो कहा कि prove that root five is greater than two. तो ये प्रूव करने के बोला है कि रूट फाइव जो है ग्रेटर देन टू है। तो चलिए प्रूव करते हैं बाय मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन। तो पहले यहाँ पे एज्यूम कर लेंगे, तो let us assume that, let us assume that root five is not greater than but less than, is less than two. मतलब जो भी हम प्रूव करना होता है उसके अपोजिट जो है हम मान लेते हैं। तो let us assume that root five is less than two, तो टू से मान लीजिए कि लेस है रूट फाइव, तो इसका मतलब इट इंप्लाइज हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि root five is less than two. It implies squaring on both sides, what we get, यहाँ पर स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा, स्क्वायर करेंगे बोथ साइड में तो मिलेगा हम, हमें रूट फाइव का square is less than two square. यहाँ पर लिख सकते हैं squaring on both sides, squaring on both sides. तो यहाँ पे क्या मिल जाएगा, इट इंप्लाइज यहाँ पे मिल जाएगा five, five is less than four. ये बताइए कभी फाइव लेस देन फोर होता है? And this is not true, and this is really not true. That is यहाँ पर जो रिजल्ट मिला है वो ट्रू नहीं है। इसका मतलब जो हमने शुरू में एज्यूम किया था वो एजम्पशन ही रॉन्ग है। समझ में आ रहा है क्या मतलब, कैसे तरीका काम कर रहा है? पहले पहले जो प्रूव करना है उसके अपोजिट जो चीज़ है उसको मान लीजिए। तो let us assume that root five is less than two, हमने ये मान लिया इसका अपोजिट क्या है, root five is less than two, और इसको मान लिया कि ये टू है। तो यदि root five is less than two है तो हम इसको लिख सकते हैं इस तरीके से कि root five is less than two. फिर हमने बोथ साइड्स में स्क्वायर कर दिया तो रूट फाइव का square is five and two का स्क्वायर क्या होगा, फोर होगा, means five is less than four. लेकिन हम जानते हैं कि फाइव जो है फोर से लेस नहीं होता, इसका मतलब कि दिस इज नॉट ट्रू। और ये जो रिजल्ट आया है, ये जो रिजल्ट आया है वह रिजल्ट आया है ये मानने पर कि root five is less than two, है ना, ये माना था हमने तभी तो ये रिजल्ट आया। इसका मतलब जो रिजल्ट आया है वो ट्रू नहीं है, तो जो माना था हमने वो भी ट्रू नहीं है। मतलब कि root five is less than two, ये बात जो हमने मानी थी ये ट्रू नहीं है। तब ट्रू क्या है, जो ऊपर दिया हुआ है यही ट्रू है।
मीन्स तब लिख देंगे कि this contradicts the fact that root five is less than two, therefore we can say that root five is greater than two. मतलब कि रूट फाइव जो है ग्रेटर देन टू होगा, यही सत्य है। तो इसका जो मेथड है वो कैसे काम करता है, सबसे पहले जो स्टेप नंबर वन है, ठीक है, पहले पहले क्या करेंगे, करेंगे आप, स्टेप नंबर जो वन है उसमें क्या करेंगे, एज्यूम कर लेंगे, assume the opposite, assume the opposite of what you want to prove, what you want to prove. तो जो भी आप प्रूव करना चाहते हैं उसके अपोजिट जो है एज्यूम कर लीजिए। और स्टेप टू क्या है, now derive a result, derive a wrong result. उसके बाद क्या करिए, उससे रॉन्ग रिजल्ट एक जो है डिराइव करिए। तो रॉन्ग रिजल्ट डिराइव करने के बाद अब प्रूफ हो जाएगा कि जो हमने शुरू में माना था, शुरू में जो एज्यूम किया था वो गलत है, देयरफॉर जो ओरिजिनल जो हमारा स्टेटमेंट दिया हुआ है वही ट्रू है। यही आपका जो है इसमें प्रोसेस है करने का। तो आप समझ चुके होंगे कि कैसे इसका यूज़ करेंगे और इसी मेथड का यूज़ करके हम जो है रूट टू को इरेशनल प्रूव करेंगे। तो उसका एक नेक्स्ट वीडियो होगा, आप उसको भी देख लीजिएगा, आप पूरी तरह से क्लियर हो जाएंगे। Thank you so much for watching. इस वीडियो में इतना रखते हैं। यदि आपको समझ में आया और आपको कुछ अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा। Thank you so much again, bye.